जेहिन दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं मातिंगरी हाजरा के बारे में जिने अंगरेजों ने 72 साल के उमर में गोलियों से छलनी कर दिया लेकिन उन्होंने मरते दम तक ती रंगे को नहीं गिरने दिया तो चली वीडियो को शुरू करते हैं उनका जन मुनिस सक्टूबर 1870 को पुर्वी बंगाल वर्तमान में बांगला देश मिदनापुर जिले के होगला गाउं में अतेंत निर्धर्म परिवार में हुआ था। मातेंगनी मीदनापुर के ताम लुक में अलग जोपड़ी में रहकर मजदूरी से जीवन यापन करने लगी। ग्रामिनों के दुख सुख में सभागी होने के कारण में पूरे गाउं में मा के सम्मान पूजनिये हो गए। वो महिलाजी से जिंदगी के 62 साल तक तो ये भी नहीं पता था कि स्वतंतरता अंदोलन क्या है। उनकी अपने गाउं और घर से बाहर के जिंदगी बड़ी सीमी थी लेकिन उन्हें बूरी गांधी के नाम से जाना जाता है। ऐसे ही अकेले रहते रहते उनको 44 साल बित गए। लोगों के घरों में मेहनत मजदूरी करती और उसी से अपना घर चलाती। धीरे धीरे लोगों से देश की हालात और गुलामी के बारे में जानने लगी। घर से बाहर निकली तो उन्हें अंग्रेजी हुकूमत का अत्याचार दिखा। धीरे धीरे लोगों से महत्मा गांधी और अन्यसो तंत्रता से नानियों के बारे में जानने लगी। तन 1932 में एक दिन उनकी जोपड़ी के बाहर सिसविनय अवग्य अंदोलन में एक विरोध यात्रा निकली। आति इंगनी भी उस यात्रा में सामिल हो गई। उन्होंने तामलुक में कैसे भारत छोड़ो आंदोलन की कमान को संभाला था। उसके बाद मातेंगिनी हाजरा ने चोकिदार पर रोगो प्रदर्शन में हिस्सा लिया। रोध प्रदर्शन में वह काला जंडा लेकर चलने लगी। बदले में छाह महिने की सजा सुनाई गए। जेल स गांधी जी ने नारा दिया करो या मरो। 70 साल की उम्र में मातेंगिनी हाजरा ने तामलुक में भारत छोड़ो आंदोलन की कमान संभाली। लोग मानने लगे थे कि अंग्रेजी राज की समापन का मौका करीब आ गया है। मिदनापूर के सोतंतरता से नानी ने तैक किया कि सबी सरकारे ओफिसों और थानों पर तिरंगा फहरा कर अंग्रेजी राज खत्म कर दिया जाए। 29 सितंबर 1942 का दिन था तामलुक में 6000 से अधिक लोगों का अंग्रेजों के विरुद जूलुस निकला था। इस अंदोलन में ज्यादा तर महिलाएं सामिल थी। वह जूलु तिरंगा आज कोई मुझे नहीं रोक सकता वंदे मातरम के उध्गोस के साथ आगे बढ़ें। पूलिस की चेतावनी पर भी वह नहीं रुकी तो ये गोली उनके दाय हाथ पर मारी गए। वह घायल हो गए लेकिन तिरंगे को नहीं गिरने दिया। घायल मातिंगनी ने ति भाले रखा गिरने नहीं दिया। वह लगातार वंदे मातरम बोलती रही जहंडा उचा किये रही और थाने की तरह बढ़ती रही। तब एक पुलिस ओफिसर ने तीसरी गोली चलाई सीधे उनके माते पर। वो तो नीचे गिरी लेकिन तिरंगा जमीन पर नहीं गिरने दि मातेंगनी के मौत के बाद तामलू के लोग आकरोसित हो गये। उनका सम्मान उस इलाके में उस वक्त गांधी जी से किसी मायने में कम नहीं था। सब ने सोचा जब एक बुड़ी मैला इतनी हिम्मत देश की आजादी के लिए दिखा सकती हैं तो हम क्यूं नहीं। लोगों ने सरकारी दफ्तरों से कबजा छोड़ा। महत्मा गांधी भी मातेंगनी के आदम में साह सुनकर हैरान थे। अगर आप ऐसे ही भारत के सुतंतरता से नानियों के बारे में जानने की इक्षा रखते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरू कर ले। तो चलिए मिलते है आगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय भारत।